गुड फ्राइडे, इस सब्जेक्ट को बहुत लोगों ने बहुत तरीके से प्रचार किया है। गुड फ्राइडे क्या है, गुड फ्राइडे क्यों मनाते हैं, इसको जानना बहुत जरूरी है। अच्छा शुक्रवार ये हमारे लिए क्यों है गुड फ्राइडे, ये जानना जरूरी है। और गुड फ्राइडे को जानने के लिए उस क्रूस को जानना जरूरी है जिस क्रूस पर यीशु मसीह ने बलिदान दिया था। हमें आजादी बहुत आसानी से मिल गई, हमें पवित्रता, हमें पापों से मुक्ति बहुत आसानी से मिल गई। लेकिन गुड फ्राइडे हमें बताता है कि यीशु मसीह ने वो जो बलिदान दिया है वो आसानी से नहीं दिया है। उसने बहुत कष्ट सहे, बहुत दुख सहे ताकि हम आशीष पाएं। Praise the Lord. अगर परमेश्वर चाहता तो यीशु मसीह को ऐसे ही आसान सी मौत दे सकता था। क्यों दिया उसने? उसने कोई पाप नहीं किया था, उसने कोई गुनाह नहीं किया था। Bible जानती है, जैसे मैंने आपको बताया था, चारों अगर आप सुसमाचार को पढ़ेंगे तो इसमें 89 अध्याय हैं, 89 अध्याय हैं, उसमें से 85 अध्याय जो ऐसे हैं जो यीशु मसीह के, यीशु मसीह की जीवनी को, उसके कार्यों को बताते हैं। तैंतीस साल की कार्य, तैंतीस साल की जो उसकी, अ, सेविकाई है उसको बताते हैं, और 4 अध्याय सिर्फ उसके बचपन के बारे में बताते हैं। और 27 अध्याय ऐसे हैं Bible में, इन 4 अध्यायों में, इन 4 गॉस्पेल्स में, जो सिर्फ 8 दिन के, अंतिम 8 दिनों के बारे में बताते हैं। तो ये अंतिम 8 दिन हमारे लिए बहुत जरूरी है। यीशु ने कैसे बिताए, गुड फ्राइडे हमें बताता है कि उस क्रूस से हमें कैसे जुड़ना है, वो क्रूस हमें कैसे आशीष देता है। वो क्रूस जिस पर यीशु मसीह ने मृत्यु सही, बलिदान सहा, हाथों पैरों में कीड़े चुभवाई, उन-, 39 कोड़ों की मार खाई, और हमें आशीष मिला, हमें आजादी मिली, हमें पवित्रता मिली, हमें उसकी धार्मिकता मिली। अगर हम इन चीजों को नहीं समझेंगे मेरे भाई मेरी बहन, तो आप उस आजादी को महसूस नहीं कर पाएंगे जो परमेश्वर ने आपको दी है। इसलिए उस आज़-, आजादी को महसूस करने के लिए इस क्रूस को जानना जरूरी है। गुड फ्राइडे को जानना बहुत जरूरी है कि गुड फ्राइडे हमारे लिए कितना महत्व रखता है। यीशु का क्रूस पर मरना हमारे लिए कितना महत्व रखता है। प्रेरितों का काम 17 का 3 निकालिए, कितना महत्व रखता है। गुड फ्राइडे, यीशु मसीह का दुख उठाना कितना महत्व रखता है।
Praise the Lord. बहुत जरूरी है कि हम उसके दुख को देखें। हम यीशु मसीह में आते हैं और हम उस क्रूस को देखते हैं और बपतिस्मा लेते हैं, पश्चाताप करके हम नई सृष्टि में आते हैं और हम समझते हैं हमारी नई सृष्टि हमें सुख ही सुख देने वाली है। नई सृष्टि में सुख ही सुख है, वेरी गुड। लेकिन नई सृष्टि आपको मिली कैसे? नई सृष्टि के लिए आपको पता है कि परमेश्वर ने आपको पाने के लिए, आपको पता है कि आपको पवित्र करने के लिए, परमेश्वर ने आपको अपनी धार्मिकता देने के लिए उसने स्वर्ग छोड़ा और वो मनुष्य के रूप में धरती पर आया। आप इसे समझने की कोशिश करिए कि यह पवित्रता, यह धार्मिकता हमारे लिए कितनी जरूरी है कि उस परमेश्वर, उस रचयिता को धरती पर आकर मनुष्य का रूप लेकर कष्ट सहने पड़े ताकि हम सुख पाएं, ताकि हम आजादी पाएं, ताकि हम पापों और शापों से मुक्त हो जाएं। और अगर हम इसको नहीं समझेंगे, अगर हम इस पवित्रता की कीमत को नहीं समझेंगे जो हमें दी है यीशु मसीह ने क्रूस के द्वारा, आज भी हमारे अंदर लालच फूटता है। आज भी हम कहीं भी कोई पाप करते हैं तो दुख नहीं मनाते। आप नहीं जानते कि परमेश्वर के लिए पाप कितनी भयंकर चीज है, क्योंकि जब सारे संसार का पाप यीशु मसीह के ऊपर आ गया था, Bible कहती है कि यीशु ने कहा, तू कहां चला गया परमेश्वर, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया है? कुछ पल के लिए परमेश्वर यीशु से दूर हो गया था। Praise the Lord, hallelujah. सच्चा सुसमाचार क्या है? यीशु मसीह को दुख उठाना पड़ेगा। थिस्सलुनीकियों की कलीसिया को पौलुस ने कौन सा सुसमाचार सुनाया था? पढ़िए बेटा, सत्रह का तीन, थिस्सलुनीकियों की कलीसिया को, और तीन सप्ताह सिर्फ, तीन सप्ताह थिस्सलुनीकियों की कलीसिया में यीशु, अ, पौलुस रहा। थिस्सलुनीकियों में तीन सप्ताह सिर्फ, तीन शब्द के दिनों में तीन सप्ताह सिर्फ पौलुस वहां पर रहा और उसने सुसमाचार सुनाया और वहां पर कलीसिया का स्थापना हुई, सिर्फ तीन सप्ताह में। हालेलुया। क्या कहता है सत्रह का तीन?
और उनका अर्थ खोल खोल कर समझाता था कि मसीह को दुख उठाना और मरे हुओं में से जी उठना अवश्य था।
मसीह का दुख उठाना और मरे हुओं में से जी उठना, यह है सुसमाचार का केंद्र बिंदु।
Praise the Lord. मसीह को दुख उठाना और फिर से जिंदा हो जाना, मरे हुओं में से जी उठना अवश्य था। और यही यीशु मसीह जिसकी मैं तुम्हें कथा सुनाता हूं, मसीह है, अभिषिक्त है। Praise the Lord. आपको पता है, अगर हम मत्ती 16 का तैंतीस, तेईस और 24 देखेंगे, क्या कहा यीशु मसीह ने कि अगर तुम मेरे पास आना चाहते हो तो अपना क्रूस उठाओ। Praise the Lord. यह क्रूस की बात करता है। वो ये नहीं कहता अपने उत्तराधिकार को देखो, तुम्हारे अंदर मेरी आत्मा है। वो कहता है क्रूस को याद करो। पहला कुरिन्थियन 11 का 24-25 क्या कहता है? प्रभु भोज में क्या कहता है वो? कि जब भी तुम मुझे याद करो तो इस रोटी को लो। ये रोटी क्या है? मेरी देह है। हेलो, प्रभु भोज में क्या बता रहा है यीशु मसीह? प्रभु भोज में यीशु मसीह बता रहा है कि तुम उस देह को याद करो जो मैं तुम्हारे लिए गवाही है। Praise the Lord. और धन्यवाद देकर उसने रोटी तोड़ी और कहा कि ये मेरी देह है और जो तुम्हारे लिए है मेरे स्मरण के लिए यही किया करो। 25वां, इसी रीति से उसने बियारी के पीछे कटोरा भी लिया और कहा ये कटोरा मेरे लहू में नई वाचा है, जब भी पियो तो मेरे स्मरण के लिए यही किया करो। हालेलुया। उसने क्या बताया? उसने ये नहीं बताया कि जब भी मुझे याद करो तो याद करो कि तुम स्वर्ग के अधिकारी हो गए हो, तुम उत्तराधिकारी हो गए हो, मेरी आत्मा तुम्हारे अंदर है, तुम अभिषिक्त हो, तुम यहां पर 1000 साल के लिए राज्य करने वाले हो। ये नहीं कहा उसने। उसने कहा कि याद करो कि मैंने तुम्हारे लिए देह गंवाई है, अपनी जान गंवाई है। मेरे भाई, मेरे बहन, जिस दिन हम इस चीज को याद रखेंगे रोज, जब हम सुबह उठेंगे और हम अंगीकार करेंगे कि यस, यीशु मसीह ने मेरे लिए देह गंवाई है, यीशु मसीह मेरे लिए मरा, यीशु मेरे लिए उसने अपने लहू को बहाया, वो धरती पर स्वर्ग से जमीन पर आया मेरे लिए। जिस दिन आप उसकी मौत को याद करेंगे रोज, जिस दिन आप उसके क्रूस को याद करेंगे, जिस दिन आप उसके क्रूस पर लहू बहने को याद करेंगे, मेरे भाई मेरी बहन, मैं चैलेंज करता हूं, आप पाप से दूर भागेंगे। आप पाप के लिए सोचेंगे भी नहीं। आप छोटी सी चीज के लिए, छोटे से सुख के लिए हम फिसल जाते हैं, हम पाप कर बैठे हैं। नहीं, यही तो हमको लेके जाएगा। अगर आप, अगर हम नहीं समझे तो मेरे भाई मेरी बहन शैतान की गिरफ्त में फिर से आ जाएंगे। इसलिए याद रखिए कि यीशु मसीह आपके लिए मरा है।
अच्छा शुक्रवार क्या कहता है कि इस दिन हमें आजादी मिली थी, इस दिन हमें समझ दी थी, यीशु मसीह ने हमें समझ दी थी, परमेश्वर ने हमें समझ खोली थी, बुद्धि खोली थी कि क्रूस पर क्या है, क्रूस पर पहचानो। इसलिए पौलुस गर्व करता है, इसलिए पौलुस गर्व करता है। गलातियों छह का चौदह, गलातियों छह का चौदह, पौलुस गर्व करता है। इसलिए पौलुस गर्व करता है छह का चौदह।
पर ऐसा न हो कि मैं अन्य किसी बात का घमंड करूं, केवल हमारे प्रभु यीशु मसीह के क्रूस का, जिसके द्वारा संसार मेरी दृष्टि में और मैं संसार की दृष्टि में क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ।
हाँ, पर ऐसा ना हो कि मैं किसी और बात पर घमंड करूं। मैं पैसे वाला हूं, मैं धनवान हूं, मेरे पास गाड़ी है, मेरे पास बंगला है, मेरे पास मान और सम्मान है। ऐसा ना हो कि मैं किसी और चीज पर घमंड करूं कि मैं बहुत अच्छी सर्विस करता हूं, मेरा धंधा बहुत अच्छा है। कभी ऐसा मेरे मन में ना आए। वो डर रहा है पौलुस, वो कह रहा है नहीं, मुझे ऐसा घमंड नहीं करना है, मैं किसी और बात पर घमंड करना नहीं चाहता हूं कि मैं यीशु का भक्त हूं, मैं चुन लिया गया हूं, मैं हाथ रखता हूं, लोग आशीष पाते, चंगाई पाते। नहीं, मैं किसी और बात पर घमंड ना करूं, सिर्फ इस बात पर घमंड करूं केवल प्रभु यीशु मसीह के क्रूस का, जिसके द्वारा संसार मेरी दृष्टि में और मैं संसार की दृष्टि में क्रूस पर चढ़ाया गया हूं। सिर्फ एक चीज, क्रूस पर। अगर आप उसके प्यार को जानना चाहते हैं, उस क्रूस को जानिए। यीशु मसीह ने अपना लहू बहाया क्रूस पर, अपनी देह गवाई। आप सोचिए, पिलातुस क्या कह रहा था उसको? तू झूठा है। जो, जो नीचे थे, सैनिक थे, जो महायाजक थे, प्रेज़ द लॉर्ड, जो उनके चमचे थे, क्या बोल रहे थे? यीशु तू झूठा है, वो चुप रहा। तू हत्यारा है, वो चुप रहा। तू धोखेबाज है, वो चुप रहा। तू परमेश्वर की निंदा करता है, चुप रहा। क्यों? क्योंकि संसार का पाप वो अपने ऊपर ले रहा था। वो ना झूठा था ना वो हत्यारा था। क्या किया उसने? अंधों की आंखें खोली, मुर्दों को जीवन दे दिया। ये गलती की उसने, ये गलती की उसने। पांच हजार लोगों को खाना खिलाया, बताया कि मेरा प्रभु कौन है, हमारी मुलाकात पिता से कराई। ये गुनाह था उसका? क्या गुनाह था उसका?
क्या गुनाह था उसका? वो क्यों चुप रहा? क्योंकि लिखा हुआ है दूसरा कुरिन्थियन पांच का इक्कीस, वो पाप से अनजान था, उसे हम पाप बनाया गया। वो पाप से अनजान था, उसे नहीं पता था, उसे नहीं पता था कि पाप क्या होता है, पाप क्या होता है उसे नहीं पता था। वो पाप से बिल्कुल अनजान था। हालेलुया। वो पाप से अनजान था, उसी को उसने हमारे लिए पाप ठहराया। किसको? यीशु को उसने, परमेश्वर ने हमारे लिए पाप ठहराया कि हम उसमें होकर परमेश्वर की धार्मिकता बन जाएं। क्यों? वो पाप से अनजान था, उसको पाप क्यों ठहराया? ताकि हम निर्दोष बन जाएं, ताकि हम पवित्र बन जाएं। Praise the Lord. Bible हमें बताती है, गुड फ्राइडे का दिन हमें बताता है कि हमें इस बात को कभी नहीं भूलना है। हमें इस बात को कभी नहीं भूलना है कि वो पाप से अनजान था, हमारे लिए पाप बना वो ताकि हम पवित्र बन जाएं। कभी नहीं भूलना मेरे भाई। और अगर हम इसको नहीं भूलेंगे, मैं विश्वास दिलाता हूं, आप पाप से डरेंगे, आपसे पाप नहीं होगा, आप शैतान को पहचान जाएंगे। शैतान आपके जीवन में कब काम करने वाला है, कौन सा षड्यंत्र शैतान लेकर आ रहा है, आप सब पहचान जाएंगे। शैतान की चाल पहचान जाएंगे आप, जब आप डर के जिएंगे। हालेलुया। आप विश्वास करिए। इसलिए गुड फ्राइडे का दिन हमें बताता है कि किस तरीके से यीशु मसीह ने जो दर्द सहा, जो सताव सहा, कीड़े कीले उनके पैरों पैरों में चुभवाए गए, उनतालीस कोड़ों की मार मारी गई और उसको नहीं किया उसने। कभी आपने सोचा है कि अगर आपको कोई यूं ही मारेगा, आपने कुछ नहीं किया, कोई आपको मार रहा है मार रहा है, कम से कम एक बार तो आप कहेंगे कि भाई मुझे क्यों मार रहा है, मैंने क्या किया है? कहेंगे कि नहीं कहेंगे? हालेलुया। कहेंगे कि नहीं कहेंगे? लेकिन मेरे यीशु ने नहीं कहा, नहीं कहा। उसका मुंह बंद नहीं था। उसने नहीं कहा कि मुझे क्यों मार रहे हो। उसने कहा मुझे मारो ताकि मेरे बच्चे जिंदा हो जाएं, ताकि मेरे बच्चे पवित्र हो जाएं।
मेरे और आपके लिए वो चुप रहा। और अगर हम इस चीज को भूलते हैं तो भाई, मेरे भाई, आप इस योग्य नहीं है कि परमेश्वर आपसे प्यार करे। हमें इसको रोज याद करना है, गुड फ्राइडे के दिन नहीं, हमें रोज सुबह उठकर याद करना है कि यस, यीशु मसीह मेरे लिए मरा और मर के जिंदा हो गया। इसलिए ये जो सुसमाचार है थिस्सलुनीकियों को, वो पौलुस देता है कि यीशु का मरना जरूरी था, यीशु का सताव जरूरी था, ताकि वो यीशु मर के जिंदा हो जाए। और जब जिंदा होगा तो परमेश्वर का आशीष हम सब महसूस करें। इसलिए वो कहता है थिस्सलुनीके कलीसिया को, थिस्सलुनीके, पहला थिस्सलुनीके को एक का छह, एक का छह क्या कहता है, देखा लीजिए जल्दी से। उस कलीसिया को बोलता है पौलुस कि सताव सहने के बाद जब पवित्र आत्मा का आनंद आप महसूस करते हैं तो आप मेरा अनुसरण करते हैं, आप यीशु मसीह का अनुसरण करते हैं। बोलिए बेटा।
तुम बड़े क्लेश में पवित्र आत्मा के आनंद के साथ वचन को मानकर हमारी और प्रभु की सी चाल चलने लगे।
आमीन, hallelujah, Praise the Lord.
hallelujah.
वो क्या कह रहा है पौलुस थिस्सलुनीके कलीसिया को क्या बोल रहा है कि तुम बड़े कलेश में पवित्र आत्मा के आनंद के साथ वचन को मानकर हमारी और प्रभु की सी चाल चलने लगे। कितने गौरव की बात है, कितने गौरव की बात है कि तुम कलेश सहकर उसके बाद अपने अंदर पवित्र आत्मा के द्वारा आनंद महसूस करते हो, जैसे हम महसूस करते थे, जैसे यीशु मसीह महसूस करते थे, जैसे मैं, पौलुस कहता है कि मैंने सताव सहा, दुख सहे, कठिनाइयां सही, लेकिन आनंद सहता रहा, आनंद के संग बोलता रहा। इसलिए फिलिप्पियों की पत्री में वो बार-बार कहता है, प्रभु में सदा आनंदित रहो। Praise the Lord. वो कहता है कि तुम मेरा और यीशु मसीह का अनुसरण करने लगे हो। अपने आप से सवाल करिए, अपने पड़ोसी से कहिए कि क्या आप ऐसा करते हैं अनुसरण? अपने पड़ोसी से पूछिए कि क्या आप ऐसा महसूस करते हैं कि मैं भी यीशु मसीह का अनुसरण करता हूं? हेलो, कलेश के बाद क्या आप आनंद का महसूस, आनंद होने का महसूस करते हैं? प्रभु में आनंद महसूस करते हैं आप? यस, पूछिए अपने पड़ोसी से, और अपने पड़ोसी से अगर पूछने की हिम्मत नहीं है तो अपने आप से पूछिए, अपने आप से पूछिए कि जब कलेश आता है तो मैं दुखी होता हूं या दोष लगाता हूं परमेश्वर पर, या मैं आनंदित होता हूं? धन्यवाद प्रभु में आनंदित, धन्यवाद, हालेलुया। हमें इस दुनिया की ऊंच नीच से, हमें इस दुनिया के इकोनॉमिक से कोई लेना देना नहीं है। हमारे इकोनॉमिक तो यीशु मसीह के हाथ में है। हालेलुया।
हमारे पास तो उसकी धार्मिकता है। Praise the Lord. क्रूस पर उस दर्द को, उस सताव को, उस बलिदान को महसूस करना ही आपके विश्वास का वरदान है। अगर आप क्रूस पर यीशु से अपना व्यक्तिगत संबंध बनाकर चलते हैं ना मेरे भाई, तो उसको, उसका दिया हुआ विश्वास का वरदान आपके साथ चलेगा। ध्यान दीजिए मैं जो कह रहा हूं। अगर आप यीशु के सताव, दुख, कष्ट, बलिदान और दर्द को अपने साथ लिए रहते हैं तो आपको जो विश्वास का वरदान मिला है वो दिन ब दिन मजबूत होता जाएगा। लेकिन अगर आप उसकी मौत के सहभागी नहीं हैं, लेकिन अगर आप नहीं मानते हैं कि यीशु मसीह आपके लिए मरा है, अगर आप उसकी मौत को, अगर आप उसके, उसके सताव को, अगर आप उसके कष्ट को नहीं याद करते हैं, क्योंकि मेरे भाई उसने कोई भी कष्ट अपने लिए नहीं सहा, उसने कोई भी ऐसा काम नहीं किया जो उसके स्वार्थ के लिए था, जो उसके लिए था। उसने वो हर काम जो हमारे जीवन से मुताल्लिक था, जो हमारी आजादी से मुताल्लिक था, जो हमारी पवित्रता के साथ था, वो काम किया उसने। Praise the Lord. वो ऐसा प्रभु नहीं है मेरे भाई कि मंगलवार के मंगलवार आ जाएं, आप नारियल चढ़ाएं और आपको मिल जाएगा। नहीं, वो नहीं कहता कुछ चढ़ाइए आप, वो नहीं कहता कुछ चढ़ाइए। अरे हम क्या चढ़ाएंगे, उसने हमें अपने आप को हम पर चढ़ा दिया है। है कोई प्रभु, है कोई दुनिया में ऐसा नाम जो एक शिष्य के लिए मरे, जो एक भक्त के लिए मर जाए? है कोई? कोई नहीं है, कोई नहीं है मेरी बहन, और ना कभी होगा। सिर्फ एक ही प्रभु है, सिर्फ एक ही विधाता है। यस लॉर्ड, वो है सर्वज्ञानी सर्वशक्तिमान यीशु मसीह, और कोई दूसरा नाम इस धरती पर नहीं है। इसलिए गुड फ्राइडे अच्छे शुक्रवार के रूप में जाना जाता है, क्योंकि इस दिन हमें आजादी मिली थी। इस दिन यीशु ने कहा था क्रूस पर, यस लॉर्ड, इस दिन क्रूस पर यीशु मसीह ने कहा था, ये मेरे बच्चे ये नहीं जानते क्या करना, इन्हें माफ कर, इन्हें माफ कर। उस दिन हमें आजादी मिली थी, उस दिन आजादी मिली थी, और उसी दिन हम योग्य बने थे, उसी दिन हम योग्य बने थे। दाऊद क्या कहता है, बत्तीस भजन संहिता बत्तीस का एक दो, कि धन्य है वो जिसके पाप क्षमा किए गए। हेलो, धन्य कौन है? मुझसे बात करिए, धन्य कौन है?
धन्य है वो जिसके पाप क्षमा किए गए। बोलो बेटा,
क्या ही धन्य वह मनुष्य जिसके अधर्म का लेखा यहोवा न ले।
आमीन। धन्य है वो इंसान जिसके अधर्मों का लेखा परमेश्वर नहीं लेगा। हेलो, आपके अधर्म का लेखा परमेश्वर नहीं लेगा, ये परमेश्वर ने बोल दिया है, नहीं लेगा वो। आप धन्य हैं, पापों से मुक्त हो गए आप, आपके पापों का लेखा परमेश्वर नहीं लेगा। दूसरा वचन, दूसरा बत्तीस का दो, दूसरा,
क्या ही धन्य वह मनुष्य जिसके अधर्म का यहोवा लेखा न ले और जिसकी आत्मा में कपट न हो।
प्रेज़ द लॉर्ड। जैसे उसने आपको पवित्र किया, आपको नई आत्मा आप में जन्मी। प्रेज़ द लॉर्ड, आप में नई आत्मा जन्मी। उस आत्मा की कीमत जो यीशु ने दी है, उस आत्मा की कीमत को आप समझिए जो परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा आप में उड़ेली है। जिस दिन आप, मैं वह सच कह रहा हूं कि आज का जो गुड फ्राइडे है, गुड फ्राइडे का दिन है, जो क्रूस है, वो बताता है कि हम अपनी पवित्रता जो हमें मिली है उसको किस तरीके से संभाल के रखना है, किस तरीके से जो हमें धार्मिकता मिली है संभाल के रखना है। इस धरती पर ऐसा कोई भी उपहार नहीं है, इस धरती पर ऐसा कोई खजाना नहीं है जो हमारी पवित्रता को खरीद सके। गुड फ्राइडे का दिन क्रूस हमें बताता है कि परमेश्वर ने यीशु के द्वारा, अपने इकलौते पुत्र के द्वारा अनमोल पवित्रता का दान हमें दिया है मुफ्त में, मुफ्त में। अगर अगर हम इसकी कीमत को नहीं समझेंगे मेरे भाई, इसकी कीमत को हम कब समझेंगे? जब हमेशा याद रखेंगे, हमेशा उठते बैठे याद रखेंगे कि यीशु मसीह मेरे लिए मरा, उसने कोई पाप नहीं किया था, सारे पाप मैंने किए थे और उसने हंसते हंसते उस पापों को अपने ऊपर ले लिया, हंसते हंसते उनके अपने पापों को ऊपर ले लिया। क्योंकि हम कौन थे आप जानते हैं? आप कौन थे? भजन संहिता 51 का 5, दाऊद क्या कहता है यहां पर देखिए, भजन संहिता 51 का 5,
देख, मैं अधर्म के साथ उत्पन्न हुआ।
आप और मैं अधर्म के साथ उत्पन्न हुए थे। हमारे मां-बाप जब समागम में एक हुए तो अधर्म था, इसलिए यीशु पवित्र आत्मा के द्वारा मरियम के कोख से पैदा हुआ।
हमारे अंदर यीशु मसीह का डीएनए है। हेलो,
आमीन, हालेलुया।
आपके अंदर आपके पिता का डीएनए नहीं है, मेरे अंदर मेरे पिता का डीएनए नहीं है। इस समय मैं नई सृष्टि में हूं, मेरा डीएनए यीशु है। इसलिए Bible कहती है व्यभिचार सबसे बड़ा पाप है। और सारे पाप तो आप देह के बाहर करते हैं, लेकिन व्यभिचार आप देह के अंदर करते हैं। अगर आपने व्यभिचार किया तो आप अपने डीएनए को बिगाड़ रहे हैं। अगर आपने दूसरी औरत के संग संबंध बनाए तो आप अपने डीएनए को, जो डीएनए आपका यीशु मसीह से मिला है, उसको खत्म कर रहे हैं आप। <coughs> हालेलुया। आप समझ रहे हैं? हमारा डीएनए दूसरा है जो पिता के साथ बन गया अभी यीशु मसीह के साथ। इसलिए वो कहता है धन्य है वो जिसका मन पवित्र है, धन्य है जो पाप नहीं करता, धन्य है जिसके पाप का लेखा परमेश्वर नहीं देगा, धन्य है वो इंसान। आप नहीं जानते आप कौन हैं, आप नहीं जानते कि परमेश्वर आपको किस निगाह से देखता है। हो सकता है आप पाप करते हो अभी भी, आपके अंदर पाप के विचार हो, लेकिन परमेश्वर आप में किसको देख रहा है? आप में यीशु को देख रहा है वो। और मेरे भाई बहन, जब तक आप में यीशु दिखता है परमेश्वर आपसे प्रेम कर रहा है। इसलिए अपने अंदर से यीशु को मत जाने दीजिए। ये कोशिश करिए रोज की कि मेरे अंदर से यीशु ना निकल जाए, मैं कहीं ऐसा लालच ना कर बैठूं, मैं कहीं ऐसा काम ना कर बैठूं जो मेरे अंदर से यीशु निकल जाए। अगर यीशु आपके अंदर से निकल गया तो परमेश्वर आपके साथ नहीं रहेगा। इस क्रूस के सामर्थ्य को समझिए। हमें तो आसानी से मिल गया। परमेश्वर ने क्या कहा यूहन्ना तीन का सोलह, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से इतना प्रेम किया कि उसने अपने इकलौते पुत्र को दे दिया, जो कोई विश्वास करेगा वो नाश नहीं होगा बल्कि अनंत काल का जीवन पाएगा। हम विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह हमारे लिए मरा और मर के जिंदा हो गया, और हम विश्वास करते हैं कि अनंत काल का जीवन हमको मिल गया। Praise the Lord. लेकिन उस अनंत काल के जीवन को देने के लिए यीशु मसीह ने क्या-क्या सहा है। उसे कोई पाप नहीं किया। क्यों सहा है? ताकि हम उस हकीकत को, उस सत्य को जानें। यीशु कहता है ना, मैं सत्य हूं, उस सत्य को जानो, उस सत्य को जानो जो क्रूस पर यीशु मसीह ने अपना लहू बहाया, उस सत्य को जानो। जब उसने क्रूस, अपना क्रूस उठाकर वो मोरिया पर्वत पर गया है, उस सत्य को जानो।
उस सत्य को जानो। जब यीशु ने मसीह ने कहा कि ये परमेश्वर इन्हें माफ करो क्योंकि ये कुछ नहीं जानते, उस सत्य को जानो। उस सत्य को जानो कि वो मर के जिंदा हुआ और अपनी धार्मिकता आपको दे दी, उस सत्य को जानो। जानिए उस सत्य को, क्योंकि वही सत्य है जिसे हमें अपनी कमर से बांधना है और बांधकर रोज चलना है। अगर हम कमर से बांधकर उस सत्य को नहीं चलेंगे मेरे भाई, हम नहीं चल पाएंगे, हम खरी चाल नहीं चल पाएंगे। और परमेश्वर क्या चाहता है? खरी चाल चलना। आपकी चाल खरी होनी चाहिए, इसलिए आपकी बेल्ट बंधी होनी चाहिए, आपकी बेल्ट कमर से बंधी होनी चाहिए, तभी आप खरी चाल चल सकते हैं। अगर आपकी पैंट लूज होगी आप खरी चाल नहीं चल सकते। खरी चाल चलना ही जरूरी है आपके लिए। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। समझ में आया गुड फ्राइडे के बारे में आपको? समझ में आया? इसलिए मेरे भाई मेरी बहन, रोज सुबह उठते ही अंगीकार करिए और धन्यवाद दीजिए और महसूस करिए कि यीशु मसीह आपके लिए मरा और मर के जिंदा हो गया और आप एक चुने हुए हैं। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। आज का वचन हमने ग्रहण किया। बोलिए यीशु मसीह की।